नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतों पूर्ण जानकारी को ले करके जी हाँ अपनी आखों की शक्ति को 20 गुना ज्यादा तेज कीजिए आए जानते हैं यहीं टॉपिक है आप सभी के लिए आज का आखों के रोशनी से रिलेटेड दृष्टी कमजोर होना आज की जीवन शेली की एक आम समस्या है यहां तक की निविदा आयू वर्ग के स्कूल जाने वाले बच्चों को भी कमजोर आखों के कारण चश्मे का उपियोग करते हुए देखा जा सकता है गर्मी और मस्तिश्क की कमजोरी कमजोर दृष्टी का एक मुख्य कारण है एक शक्तिशाली प्रकाश में निरंतर पढ़ना पाचन विकार असंतुलित खाने और भोजन में विटामिन ए की कमी भी कमजोर दृष्टी के लिए जिम्मेदार होते हैं शराब के सेवन से भी आखों पर प्रभाव प बुन्द के रोप में आहार के भाग के रोप में इस्तेमाल किया जा सकता है कमजोर दृष्टी के लक्ष्णों को जानते हैं वस्तूओं पर ध्यान के इंद्रित करते वक्त आख कमजोर करते हैं कमजोर आँख की मांस पेशियां, द्रिष्टी में समस्याओं का कारण बनती हैं। अधिकतर लोगों की आँखें लगातार किताबें पढ़ने, स्मार्टफोन या कम्प्यूटर स्क्रीन पर तिवर और लंबे समय तक एकागरता से देखने से आसानी से ठक जाती हैं। दूर किसी वस्तु को देखो। इसके अलावा आप चमक को कम करने के लिए अपने स्क्रीन सेटिंग्स को समायोजित कर सकते हैं। लगातार अध्यान करना पड़े तो बीच में समय निकालकर एक बार टहलने के लिए उठें और आस पास की किसी वस्तु पर या अपनी आखें किसी अलग कारे पर केंद्रित करें। से आँखों को आराम मिलेगा। अत्याधिक समय तक टीवी देखने में समय न खर्च करें। कम्प्यूटर स्क्रीन पर पास से लगातार काम न करें। अत्याधिक पढ़ते रहना भी आपके लिए लौस वाला हो सकता है लगातार। हवा में हानिकारक प्रदूशकों के संपर्क में आने से भी आपको प्रोब्लम होगी। मोबाइल फोन का ज्याधा इस्तेमाल भी आपके लिए हानिकारक होता है। नेत्र समस्याओं के लिए अब घरेल उपचारों को जान लेते हैं। पिश्रन तयार करें। उन्हें पीस लें और उबलते पानी में इस संयोजन को डालें और एक घंटे के लिए इसे ढख कर रखें। फिर एक साफ कपड़े से इसे चान कर प्रयोग करें। यह नेत्र शलेश्मा लाशोत के लिए एक अमूक लाज है। दूध में बादाम को भिंगो करके उन्हें रात भर रख कर रहने दें। सुबह इसमें चंदन भी मिलाएं। इसे पलकों पर लगाएं। यह नुस्खा आँखों की लालिमा को बिलकुल कम कर देता है। इलाईची के दो छोटे टुकड़े ले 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 उन्हें पीश कर दूध में डाले और दूध को उबाल कर रात में इसे पीए। यह आँखों को स्वस्थ बनाता है। आँखों की देख भाल के लिए आहार में विटामिन ए का सिवन जरूर करें। विटामिन ए घाजर संतरे और कद्दू, आम, पपीता और संतरे, नारंगी और पीले रंग की सबजियों में नहीत होता है। पालक, धनिया, आलू और हरी पत्तेदार सबजियों, डेरी उत्पादों में एक ही उचित मात्रा विद्द्यमान होती है। इसलिए इनका सिवन जरूर करें। मोत्या बिंद्द का खत्रा आहार में विटामिन सी लेने से कम हो जाता है। इसलिए अम्रूद, संतरे, निम्बू, और टमाटर, शिमला मिर्च, गोभी, इत्यादी के रूप में विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ आहार में शामिल किया जाना आवश्यक होता है। मोत्या बिंद्द के खिलाफ सुरक्षा करता है। पका हुआ फल, ब्लूबेरी हर रोज आधा कप खाना चाहिए आपको। बादाम में उमेगा थ्री फैटी एसीड, विटामिन ई और इंटियोक्सिडेंट समगरी होने की वजह से दृष्टि में सुधार के लिए बहुत ल एक गलास गर्म दूद्ध के साथ इस पेश्ट को खाएं, कम से कम कुछ महीनों के लिए इस प्रयोग को करें। एक कप गर्म दूद्ध में आधा चमच मुलेठी पाउडर, एक बटा चार छोटा चमच मक्षन और एक चमच शहद अच्छी तरह से मिक्स करके सोते समयी से प पाने और इस्टतम दृष्टी बनाए रखने के लिए बहुत आवश्यक है, जिहां हम आपको कुछ वयायाम बाता रहे हैं, जिनके साहरे आप आँखों की स्थिति को सुधार सकते हैं, एक हाथ की दूरी पर एक पेंसिल पकड़कर उस पर ध्यान के अंद्रित करें, धीरे एक दिन में दस बार दोहराएं, कुछ सेकेंड के लिए घड़ी की दिश्चा में अपनी आखें गोल घुमाएं, और फिर कुछ सेकेंड के लिए विपरित दिश्चा में घुमाएं, और इसे चार या पांच बार दोहराएं, अपनी आखों के 20 से 30 गुना तेजी से बार ब ध्यान लगाएं जिहां अपनी आखों के दबाव के बिना यह करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप चांद को देखो और हर रोज 3-5 मिनट के लिए उस पर ध्यान केंद्रित करो हर रोज 2-3 बार पानी के साथ अपनी आखें धोएं अपनी हथेलियों को तब तक आप चांद रोशनी को कम करके रखें ताकि आखों पर बुरा प्रभाव न पड़े आखों को धूल मिट्टी और सुरज की तेज किरणों से बचाना आपको जरूर चाहिए लगातार काम करते समय बीच में आखों को कुछ विश्राम देना भी बहुत जरूरी होता है विभिन द निकट की वस्तु में तो साफ दिखाई देती हैं पर दूर की वस्तु में धुंदली दिखाई देती हैं दूर की वस्तु में देख पाने में व्यक्ति खुद को असमर्थ महसूस करने लगता है दिर्ग दृष्टी दोश यानि कि दूर दृष्टी दोश इस दोश में इसी भी दूरी की वस्तु साफ दिखाई नहीं देती है धुन्धलापन महसूस होने लगता है रेटिना टुकडी जब अचानक से चमकती रोशनी आखों पर पड़ती है तो उसके बाद द्रिष्टी में काले धबों का सयोजन होने लगता है कुछ देर तक आखों के सामने काल वेदन शील हो जाती है रतौंधी मंद प्रकाश में वस्तु को देख पाने में कठिनाई रतौंधी का एक संकेत है यह अक्सर विटामिन D की कमी से होता है मोतियविंद मोतियविंद विकास आम तोर पर एक क्रमिक प्रक्रिया है आपका पहला लक्षन धुन्धला दिखाई देने से संबंधित होता है एक नियमित नित्र परिक्षा के दोरान इसकी पहचान की जा सकती है लक्षनों में शामिल है जैसे की चमकदार रोशनी में आखों से धुन्धला दिखाई देना रात में कमजोर दृष्टी और कुछ भी देख पाने में कठिनाई होना आटो पिंग चित्र समान्य रूप से अंधेरे पुतली के लिए एक दूधिया सफेद या अपारदर्शी उपस्थिती जी हां दर्दनाक सूजन और आखे भीतर दबाव तीर्यक द्रिष्टी इस दोश में आखें एक समन्वित पैटर्न में एक साथ इस्थिर नहीं रहती है इस दूक्टर को दिखाएं जरूर आजए जानते हैं किसी स्थिती में डॉक्टर के पास जाना बहुत जरूरी हो जाता है जी हां आपकी दृष्टी में प्रकाश की चमक के रूप में रेटिना टुकडी के लक्षन अनुभव होने पर आपको आँखों की दृष्टी की प्राप्त करने की जरूरत होती है यदि आप समान्य रूप से उज्वल प्रकाश के प्रति समवेदन शील हो जाते हैं तो आपकी आँख के अंदर सूजन हो सकती है तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें आँखों से लगातार पानी आने पर आँख में संक्रमर का खत्रा हो सक सकता है इसलिए तुरंत अपने चिकित सक्षे परामर्ष लें आँख की कोई चोट भी आपकी द्रिष्टी को प्रभावित करती है आपको आंतरिक रक्त श्त्राव या अपनी आँख के आसपास की हड़ी के फैक्टर होस जाने पर भी यह एक आपातकाली चिकित सा हो जाती इसलिए डॉक्टरी परामर्ष आवस्य ले लें आखों में किसी भी प्रकार की लालिमा जलनी या दर्द के स्थिति में अपने नेतर चिकित सक्षे आवस्य शंपर्क करें क्योंकि यह बेहद ही जरूरी होती हैं बिना आखों के हम जिवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं ज गिलिए ले जरूरी होती हैं तो तो